Hello everyone, Jayhand, my name is Hamza Hasni and I welcome all of you to your channel Target with Allo Junior Estet की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले मैं English Language का syllabus discuss कर लेता हूँ और जैसा कि आपको पता है कि time कम है, चीजे cover करनी है तो हर एक चीज बहुत सटीक होनी चाहिए, बहुत selected होनी चाहिए कि कितनी चीजे पढ़नी है, कितनी चीजे छोड़नी है, तो यहाँ पर मैं आज detail में बताऊंगा कि क्या-क्या आपको पढ़ना है ठीक है, और उसके अलावा किसी और चीज की तरफ आपको नहीं देखना है, अगर आपको अच्छा result चाहिए तो तो सबसे पहले syllabus हम discuss कर लेते हैं, कि क्या syllabus है English language का, क्या-क्या आपको पढ़ना चाहिए तो syllabus की बात करते हैं, तो सबसे पहले तो आपकी आती है history, history किस चीज की, यह history subject की बात नहीं हो रही है history of English literature and language, English language और English literature की history आपको पता होनी चाहिए और यह बहुत ही basic level का पूछा जाता है, ठीक है, तो यह बहुत ही basic level का है, बहुत tough level का नहीं है अगर कोई सोचता है कि जिस तरह की history of English literature पूछी जाती है, TGT PGT में उसी तरह की यहां पर भी आने वाली है तो इतना जादा PGT level इतना high level का नहीं पूछा जाता है, यहां पर थोड़ा basic level का इसमें पूछा जाता है, ठीक है फिर second thing जो आपकी आती है, इसके बाद वो grammar का point आता है, grammar के point को अगर हम detail में समझें, तो grammar में बहुत कुछ आ जाता है, ठीक है? ग्रामर के अगर हम बात करते हैं, तो grammar के under में आपका सबसे पहले, पहली चीज़ जो आपको समझनी चाहिए, वो होता है parts of speech, ठीक है? parts of speech एक ऐसा topic है, जो grammar में लगभग लगभग हर exam पूछा जाता है, किसी भी exam में इसको छोड़ा नहीं जाता, हाँ, इसके different level होते हैं, कि हम grammar के कुछ ऐसे rules हैं, जो हम बहुत सारे rules यहां पर नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि उनसे questions नहीं बनते हैं, और बहुत सारे rules ऐसे हैं, जो जिससे हर जगा questions बनते हैं, जिससे यहां भी बनने हैं, तो उन्हें हम यहां पढ़ेंगे, ठीक है, पार्ट सो speech के बाद second thing जो आती है, वो होती है, formation of sentences, formation of sentences में आप sentence को format करना सीखेंगे, कैसे sentence बनाया जाता है, ठीक है, और इसी formation में आपको formation के साथ ही साथ, tense में पढ होएंगे, formation of sentences, तो आप देखेंगे, कि formation of sentences में, assertive और interrogative दो ऐसे sentences होंगे, जिनका formation बिना tense के नहीं होगा, तो आपको tense भी इसी के अंडर में पढ़ना पड़ेगा, formation ही सीख रहे होंगे, तभी आपको tense भी सीखना होगा, ठीक है, फिर इसी में आपको transformation भी सीखना होगा, लेवल के transformations नहीं होंगे, तो जो basic level के जिसे questions बनते हैं, सिर्फ वही पढ़ना है, वरना transformation बहुत ही बड़ा topic है अपने आप में, transformation के अंडर में ही आपका topic आता है voice, जिसे हम active and passive voice कहते हैं, इसको भी आपको पढ़ना होगा, ठीक है, फिर इसके अंडर में, इसके अलावा, आप क्या सकते हैं, एक topic आता है आपका narration, narration भी आपको पढ़ना होगा, तो ये ऐसे basic topics हैं, जिनसे questions बनेगा ही बनेगा, ठीक है, और इनी topic से अलग-अलग तरह के questions बनते हैं, फिलिंदा blanks करके बनता है, improvement of sentences करके बनता है, transformation मैंने बताया, एक sentence दे दिया, उसको उसका assertive क्य होगा, या उसका negative क्या होगा, ऐसे करके transformation बनता है, ठीक है, तो ये आपके basic topics हैं, जिनको आपको cover करना ही करना है, ठीक, इतना cover कर लेंगे, तो आपका grammar हो जाएगा, उसमें कोई problem नहीं है, इन सब के साथ साथ एक चीज़ और आपको तयार करनी है, vocabulary, ये भी basic level की है, बहु है, जो आपको cover करना है, फिर इसके अलावा, मैं वापस जाता हूँ, अब पहले तो history of English, literature and language हो गया, दूसरा पार्ट क्या हो गया, grammar, तीसरा पार्ट इसमें आपका हो जाता है, vocabulary की बात तो मैंने कर दिया, comprehension, comprehension, एक ऐसा पार्ट है, जो आपका कहीं न कहीं, आपकी पूरी understanding पर होता है, आपने कितना English को पढ़ रखा है, इस पर depend करता है, ठीक है, comprehension में unseen passages आते हैं, जिनको आपको देखना होता है, पढ़ना होता है, और पढ़कर समझना होता है, फिर उस से related questions है, questions को आपको answer करना होता है, obviously objective type ही होते हैं, written तो होता नहीं है, पर इसमें आपको, आ आपने English कितनी पढ़ रखी है, ठीक है, तो comprehension का एक पार्ट ऐसा है, जिसके लिए आपके लिए जरूरी है कि आप अभी से reading habit अपने अंदर generate करें, आप किसी भी book को उठा लें, मेरा मानना ये है, कि अगर आप English medium की books ले रहे हैं, तो आप class 5th के उपर की 6, 7, 8, 9, जो भी ज से आप स्टार्ट कर दें, आज से, अगर लगकर आपने exam तक reading per day किया, तो आपका comprehension बहुत हद तक सुधर जाएगा, and obviously मैं तो बताओंगा ही कि कैसे करना है, पर एक habit में आपकी generate नहीं कर सकता, कोई नहीं कर सकता, वो आपको फुद करना है, चीक है, तो आपको reading habit अपने अ एक और तरह से मैं आपकी help कर सकता हूँ, और वो यह है, कि आप newspapers ले लिजे, magazines ले लिजे, अगर आपकी understanding थोड़ा अच्छी है, मान लिजे, तो आप newspaper और magazines से reading करिए, तो उससे क्या होगा, कि आपका जो latest events है, current affairs वगएरा, वो भी तयार होते चले जाएंगे, और reading habit भी एक अच्छा तरीका होता है, तो reading habit आपको अपनी बढ़या करनी है, 10-15 minutes per day आप मान करके चलिए, आपको देना है, ठीक, comprehension एक important part है, इससे questions जादा आते हैं, तो इसलिए यह habit आपको अपने अंदर generate करनी है, फिर यह तो main हो गया आपका, ठीक है, इसके बाद कुछ आपसे important writers भी पूछ लिया जाते हैं, उनका एक general introduction पूछ लिया जाता है, ठीक है, writers और उनका, कह लिजे general, बहुत depth में नहीं पूछते है, general introduction, और बहुत ही popular writers जो हैं, उन्हीं के बारें पूछा जाता है, introduction, और especially जो UP board का course है, intermediate बगएरा में, जिनके, कह लिजे, compositions हैं, उन्हीं writers के बारे में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है, तो general introduction पूछा जाएगा, और उनके work, ठीक, जैसे मान लिजे आपके UP board में, जिनके compositions हैं, Shakespeare हो गए हैं, या John Keats हो गए हैं, William Wordsworth हो गए हैं, तो ये सारे ऐसे, कुछ के मैंने नाम लिए हैं, कुछ और भी हैं, उनका general introduction और उनका work पूछा जाता है, ठीक, तो आप एक काम ये भी कर सकते हैं, कि जब आप reading कर रहे हैं, तो reading में आप UP board के सारे writers को थोड़ा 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 उनका introduction per day read करेंगे, तो ये भी आपका तयार होता जाएगा, लेकिन मैं ये आपको बत history of English, literature and language, basic level का पूछा जाता है, फिर grammar में मैंने detail में बताया कि क्या क्या चीज़े आती है grammar में, ये मैंने यहाँ पर detail में बताया, कि parts of speech है, formation of sentences है, tense है, transformation है, voice है, narration है, vocabulary है, voice मतला active and passive voice, ठीक है, तो ये मैंने बताया, फिर तीसरी चीज़ क्या है, comprehension, मैंने बताया, इसके ल popular writers है, especially UP board में, जिनके compositions है, उनको पढ़ना है, और उनके general introduction, और general जो उनके work रहे हैं, वो पढ़ना है, ठीक, तो ये तो मैंने syllabus discuss कर दिया, I hope समझ में आ गया होगा, syllabus discuss करने के बाद, अब हम लोग समझते हैं कि, अगर हम English पढ़ रहे हैं, literature को भी हटा देते हैं, अभी हम language क पहले समझते हैं, तो language क्या चीज है, उसको अच्छे से समझना पढ़ेगा, ठीक है, तो एक basic introduction हम ले ले, language का, हम लोग पढ़ने क्या जा रहे हैं, हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, English, ठीक है, और English क्या है, English एक language है, जैसे दूसरी languages होती है, ठीक है, Hindi, Chinese, Japanese, वैसे ही English भी ए language है, ठीक, language की definition, अगर कभी आप से कोई पूछे, कि what is a language, तो आप एक simple definition दे सकते हैं, कि a medium of exchanging ideas, ठीक है, तो आप कह सकते हैं, कि language is a medium of exchanging ideas, ठीक है, मतलब यह जो भाशा है, यह विचारों के आदान-प्रदान का माध्यम है, जैसे मैं अतनी देर से आप से कुछ विचार अपने शेर कर रहा हूँ, आदान-प्रदान कर रहा हूँ, प्रदान ही कर रहा हूँ ठीक है, तो मैं किसके medium से कर रहा हूँ, किसके माध्यम स इसको भी अच्छे से समझे कि ये माध्यम भी दो तरह के होते हैं यानि लांग्वेज भी आपकी दो तरह की होती है एक होती है वर्बल लांग्वेज जितनी चीजे पढ़ा रहा हूं किसी को भी आप लाइटली मत लीजेगा क्योंकि इन में से कहीं से भी question बन सकता है ठीक है एक भी बात फाल्तू नहीं बताई जाएगी तो सबसे पहले समझे ये दो तरह की language है verbal, non-verbal verbal and non-verbal दो तरह की language होती है verbal वो language होती है जिसमें हम words का use करते है शब्दों का use करते है non-verbal वो language होती है जिसमें हम शब्दों का यूज नहीं करते बलकि science यानि चिन्हों का यूज करते हैं या gesture हाथ पैर के हाव भाव का यूज करते हैं या फिर images या pics आप कह सकते हैं pics का यूज करते हैं तो इन सारी चीजों का यूज किया जाए शब्दों का यूज ना किया जाए तो non-verbal language हो गई verbal भी आपकी दो तरहा की होती है एक होती है oral यानि मौखिक जिसे बोला जाए दूसरी होती है written यानि लिखिद जिसे लिखा जाए ठीक है तो suppose कहीं पर एक board लगा हुआ है और उस board पर लिखा हुआ है no smoking तो इन्होंने क्या किया इन्होंने शब्दों का प्रियोग किया है no smoking में शब्दों का प्रियोग किया गया है तो no smoking में शब्दों का प्रियोग है और एक board यहां लगा हुआ है जिसमें कुछ नहीं लिखा हुआ है बलकि एक cigarette बनी हुई है जलती वीधुआ निकलता हुआ और उसमें से cut बना हुआ है तो यहाँ पर कोई शब्द नहीं यूस हुआ ठीक है तो यह आपकी हो गई क्या non-verbal language और यह हो गई क्या verbal language अब इसको लिखा गया है इसलिए यह written में है अगर कोई बोल देगा तो यह oral हो जाएगी मैंने बोला no smoking तो oral हो गई लिखा हुआ है तो written और यहाँ पर क्या है यहाँ पर एक sign है एक gesture है जो कि बना हुआ तो यह non-verbal language जाएगी इसके कोई type नहीं होते है ठीक है कई बार आपने देखा होगा मानलीच आप कहीं गए तो कोई मांगने वाला कोई person आ जाता है तो मानलीच बोलता नहीं बहुत से लोग ऐसे इशारे से ऐसे करके मांग लेते हैं तो they have their own style तो किसी न अगर ऐसे मांगा तो आप समझ जाते न कहना चाहरा है मैं भूका हूँ मुझे कुछ देता हो तो वो क्या होगी non-verbal language होगी क्योंकि उसने words का use नहीं किया ठीक तो I hope ये clear है कि भाशा विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है दो प्रकार है verbal non-verbal verbal वो जिसमें शब्दों का प्रेयोग हो non-verbal वो जिसमें sign, gesture, pics, वगयर का प्रेयोग हो verbal दो तरह की है oral written non-verbal का कोई प्रकार नहीं है verbal देखिए यहाँ पर example दिया no smoking और वहाँ पर example दिया किसे cigarette बना कर cut कर दिया ठीक है written का, oral का हमें नहीं पढ़ना है ठीक है तो verbal का हम written का part पढ़ेंगे हम वापस आते हैं यहाँ पर तो हमें एक चीज़ पता चली कि language जो है विचारों की आदान प्रदान का माध्यम है यानि जब तक किसी को कोई complete विचार ना मिले तब तक language नहीं हो सकती तो जैसे मान लीजे मैं यहाँ पर आया और मैंने कहा estate मैंने कहा English मैंने कहा syllabus तो कुछ idea मिला नहीं मिला idea तब मिलेगा जब मैं complete sentence बोलूँगा मैं कहूँगा कि मैं estate के लिए junior estate के लिए English का syllabus discuss करने जा रहा हूँ तो जब मैंने यह complete sentence बोला then you got an idea तब idea आपको मिला ठीक है ना तो किसी भी idea को completely express करने के लिए हमें एक complete sentence बोलना होता है तो language किस से बनती है भई language बनती है sentence से अच्छा एक और बात आप लोग को बता दूँ language की study को grammar कहा जाता है बहुत से लोग सोचते language को ही grammar कहा जाता है नहीं language को grammar नहीं कहा जाता language की study को grammar कहा जाता है ठीक है study of language जैसे आप ऐसे भी समझ सकते दूसरे शब्दों में कि खाने को तो आप food कहते है ठीक है लेकिन खाना बनाने के तरीके को आप recipe कहते हैं recipe को food नहीं कहा जा सकता food को recipe नहीं कहा जा सकता वैसे ही language आप समझ दीजे food है और grammar recipe है ऐसे समझ सकते हैं तो grammar हो गई study of language और language बनती किसे? sentence से तो अगर हमें कभी कोई language सीखनी है तो हमें उसके sentences सीखने होते हैं तो sentence की definition पता होनी चाहिए sentence की देगे मैं बता दूँ आपके पास time कम है आपको धेर सारा पढ़ना है अगर आपके teachers आपको कम time में धेर सारा पढ़ा रहे हैं तो वो आपकी जिम्मेदारी है कि आप उसे gain करिए एक्तम active mind से बैठिए चीजों को revise करिए पर आपको gain करना है जादा महनत करना है double, triple जितनी हो सके उतनी अच्छा एक और important information यह है कि इस video के description में एक telegram का link दिया होगा जो की सब के लिए आप सब के लिए free है आप उस link पर click करेंगे तो आप हमारे channel से telegram पर जुड़ जाएंगे ठीक है और exam से related जितनी भी information है batch से related जितनी भी information है वो आपको उसमें मिलेगी अभी दो दिन हमारे वहाँ junior estate के admission की जो प्रक्रिया है admission का जो भी phase है format है वो continue है दो दिन तक हम admission ले रहे हैं तो आप telegram link पर जाहिए click करके और वहाँ पर सारी detail आपको मिल जाएगे ठीक है आगे बढ़ते हैं तो अभी मैंने क्या बताया कि sentence से बनती है language इसका मतलब हमें sentence पता होना चाहिए कि क्या है sentence की definition जब हमने पढ़ी तो एक common सी definition हम देखते हैं वो definition क्या है a group of words which makes a which makes a complete sense यानि शब्दों का एक समूँ शब्दों का एक समूँ जो बनाता है या देता है एक पूरा अर्थ मैं यहाँ पर एक चीज और add कर सकता हूँ वो क्या कर सकता हूँ a group of grammatically arranged words यह आपको समझाने के लिए वरना definition इतने में भी enough है तो ऐसे भी कह सकता हूँ व्याकरण के अनुसार क्रम बद यानि सही क्रम में रखे वे यानि हर एक शब्द की अपनी जगा होती है तो व्याकरण के अनुसार अपनी अपनी जगा पर रखे वे शब्दों का समूँ जो पूरा भावदे कहलाता है sentence ठीक है तो ये सारे शब्द अपनी अपनी जगा पर है और सारे शब्द मिलकर एक पूरा भाव दे रहे है ठीक है पूरा sense दे रहे है इसी को कहते है हम क्या इसी को हम कहते है sentence अच्छा आपको बता दूँ कि आपको grammar में एक question इस तरह का भी मिलता है formation of sentence का ही वो पार्ट है जो मैंने syllabus discuss किया formation of sentence उसका ही पार्ट है कि question आपको ऐसे भी मिल सकता है कि sentence के जो words हैं उनको अलग अलग जगा पर रख दिया जैसे are, we, love, country ऐसे करके मानलीचे दे दिया sentence और बड़े हो सकते हैं इतने easy नहीं हो सकते हैं इतने easy भी हो सकते हैं पर इससे tough भी हो सकते हैं ठीक है, पर मैं formatic समझा रहा हूँ आपको कि जैसे इस तरह से दे दिया तो आप देख रहे हैं, यहाँ पर भी one, two, three, four words है लेकिन यह सारे words grammatically arranged नहीं है व्याक्राड कहने हैं, क्रमबध नहीं है तो इसलिए यह sentence नहीं कहलाएगा वो आपको sentence बनाने के लिए इस तरह से words भी दे सकते हैं ठीक है, तो sentence अभी होगा जब सारे words अपने अपनी जगा पर होंगे और पूरा भाव दे रहे होंगे तो I hope इतनी बात समझ में आ गई व्याक्राड कहने साथ क्रम बद्ध शब्दों का समूँ जो पूरा भाव दे कहलाता है sentence, right? Now we talk about sentence, ठीक है? तो sentence हो गया अब sentence की definition से ये पता चला कि sentence बनता है words से क्योंकि कहा गया ना शब्दों का समूँ है words का group है तो इसका मतलब sentence किससे बन रहा है? words से language बन रही sentence से sentence बन रहा है words से इसका मतलब हमें पहले words सीखने होंगे तब हम sentences सीख सकते हैं तो words basic level के तो मुझे उम्मीद है कि आप जानते होंगे common formation के लिए आप English के words जानते होंगे general pronounce जो होते हैं और general nouns जो होते हैं तो वो आप जानते होंगे तो हम उनके साथ चुरू करेंगे लेकिन आपको एक बात और बता दू कई बार words सीखा sentence बनाते हैं कई बार words phrases बनाते हैं और वो phrases sentence का हिस्सा होते हैं कई बार words clauses बनाते हैं और वो clauses sentence का हिस्सा होते हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि clauses क्या होती है और phrases क्या होती है ठीक है clauses और phrases हमें पता होनी चाहिए तो चलिए देखते हैं clauses और phrases क्या होती है सबसे पहले मैं clauses बताता हूँ फिर phrase बताऊँगा clause की अगर बात किया जाए तो आप simple शब्दों में ऐसे समझ सकते हैं कि clause जो है वो एक small sentence है छोटा sentence है a small sentence पूरा लिए देता हूँ in a large sentence किसी बड़े sentence के अंडर में किसी बड़े sentence के अंदर छोटे sentences जो होते हैं वो कहलाते हैं क्या clause कहलाते हैं for example मैंने लिखा क्या लिखा मैंने लिखा I went there तो आप देखने ये एक sentence है ना I went there फिर मैंने लिखा I wanted to see you मैं तुमसे मिलना चाहता था तो दो sentences हो गए ना अब ये जो दो sentences हैं मान लिजे मैंने किसी conjunction से इन दोनों को एक कर दिया और मैंने क्या लिखा I went there because I wanted to see you तो दो sentence अब नहीं रहे गए ना अब तो एक sentence हो गया लेकिन जो एक sentence के अंदर छोटे sentences हैं वो अब क्या कहलाएंगे वो कहलाएंगे clauses चीक है तो clauses के लिए ये जरूरी है कि आपके पास subject plus verb का format हो subject plus verb का format जैसे यहां दोनों में मिलना ना एक subject plus finite verb finite verb आप ऐसे समझ लीजे जो tense के according होती है जो tense बदलने पर अपनी form चेंज करती है है ना तो past tense में ये भी है ये भी past tense में है ना अगर present में करते हैं तो दोनो present में हो जाती है हो जाता I go there because I want to see you ऐसे हो जाता है जो verbs tense के according change होती है जिनकी form change होती है वो finite verb होती है तो इसकी खासियत clause आप ऐसे पहचान सकते हैं कि उसमें एक subject प्लस एक finite verb होगा अगर subject प्लस finite verb नहीं मिल रहा है तो वो clause नहीं हो सकती ठीक तो clause किसी बड़े sentence के under में कोई छोटा sentence कहलाता है ठीक है तो I hope इतनी बात अच्छे से clear हो गई अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं फ्रेज की किसकी बात करते हैं फ्रेज की तो फ्रेज की जब बात करेंगे तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि फ्रेज एक छोटा ग्रुप होता है sentence का small group generally छोटा होता है पर जरूरी नहीं कि छोटा ही हो a small group of words which makes a sense but not a complete sense क्या अर्थ हुआ इसका अर्थ ये हुआ कि जैसे sentence शब्दों का समू है वैसे फ्रेज भी शब्दों का एक छोटा समू होता है लेकिन sentence complete sense देता है पूरा भाव देता है फ्रेज complete sense नहीं देगा ठीक है कुछ भाव देगा पर complete sense नहीं देगा ठीक जैसे मान लिजे आप से मैंने कहा on the table मेज पर तो आप कुछ समझें नहीं समझें या मैंने कहा at three o'clock तीन बजे at three o'clock तीन बजे आप कुछ समझें नहीं समझें लेकिन अगर मान लिजे आपने मुझसे पूछा मेरा बैक कहा है और तब मैंने कहा on the table तो sense मिल गया ना आप समझ गया या आपने मुझसे पूछा कब मिलूँ मैंने कहा at three o'clock तो आप समझ गया तो यही है तो phrase क्या है भाव देता है पर पूरा भाव नहीं देता है ठीक है या दूसरे शब्दों में आप ऐसे भी कह सकते हैं कि जब एक से अधिक शब्द मिलकर एक समय एक व्यक्ति एक जगा कोई एक चीज की बाग करे एक चीज को व्यक्त करने के लिए एक से ज़ादा शब्दों का प्रयोग करना हूँ तो वो जो एक से ज़ादा शब्दों का समय है वो phrase कहलाता है जैसे मैं अगर noun phrase की बात करता हूं तो मैंने लिखा दा प्राइम दा प्राइम मिनिस्टर अग इंडिया अगर मैंने लिखा the prime minister of India तो आप देख रहे हैं यहाँ पर भले ही one, two, three, four, five words है कई बार तो five words से कम में भी sentences भी बन जाते हैं यह five words मिल करके, सारे मिल करके किसी एक व्यक्ति को present कर रहे हैं एक व्यक्ति को present कर रहे हैं सारे words मिल करके ठीक है? और यह noun की तरह काम कर रहे हैं ठीक है? उनका कुछ, उनकी designation का नाम बता रहे है तो यह क्या हो गया? noun phrase हो गया ठीक है? अगर एक word होता तो वह noun होता और जादा words है, noun का काम कर रहे हैं तो noun phrase ठीक है? इसी तरह से verb phrases होती है ठीक है? जैसे मान लिजे मैंने एक verb phrase लिया come across तो come across क्या है phrasal verb चाहिए कह लिजे चाहिए verb phrase कह लिजे तो come across एक से जादा words की हो गई ना और दोनों मिलकर sense क्या देते हैं किसी से बिना planning के मिलना तो एक kriya का कारे करने के लिए एक kriya के लिए दो शब्दार है तो यह phrase हो गया verb phrase तो इसी तरह से noun phrase, verb phrase, adjective phrase, adverb phrase सारे phrases होते हैं आप ऐसे समझ लिजे एक शब्द की जगा कई शब्द जब आ करके एक शब्द का काम करें तो वो शब्दों का समूँ phrase कह लाता है ठीक है? तो I hope इतनी बात समझ में आगी होगी जिन topic को बहुत detail में नहीं पढ़ाना है उनको मैं आपको अभी सिर्फ introduce करा रहा हूँ अभी सिर्फ introduction है समझते जाईएगा चीजों को तो इतनी चीज समझ में आ गई फिर words किससे बनते हैं? obviously words बनते हैं letters से किससे बनते हैं? letters से तो हमें शुरुआत कहां से करनी चाहिए हमें letters से शुरुआत करनी चाहिए हमें किसी भी language को अगर सीखना है written सीखना है तो सबसे पहले उनके letters सीखने होते हैं जैसे आपको बच्चपन में क्या पढ़ाया जाता है सबसे पहले A, B, C, D ऐसे करके पढ़ाया जाता है उनी को लिखना सिखाया जाता है तो हमें सबसे पहले letters सीखने है letters से हम पढ़ाय शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि एक शब्द है आपके पास alphabet क्या है? alphabet और एक शब्द है आपके पास letter इन दोनों की meaning अलग-अलग होती है लेकिन बहुत से लोगों को लगता है यह दोनों एक ही होते है दोनों अलग-अलग है ठीक है? alphabet की हिंदी meaning होती है वर्ण माला जबकि letter की हिंदी meaning होती है अक्षर एक alphabet के अंडर में 26 letters होते है कितने letters होते है 26 letters होते है चीक है? माला कैसे बनती है? वर्ण माला माला कैसे बनती है? जब कई सारे फूल या कई सारे मोती एक धागे में पिरो दिये चाते है तब माला बनती है कभी सुना एक फूल की माला एक मोती के माला नहीं होती है नहीं होती तो वर्ण माला से आप ऐसे समझ जाए कि जब A से Z तक पूरा लिखा जाएगा तब वो एक alphabet होगा A से Z तक पूरा लिखेंगे तब वो एक alphabet होगा ठीक है और अगर आप alphabet बोलते हैं plural में ठीक है तो उसका सेंस होता है अलग-अलग भाषाओं की अलग-अलग वर्ण माला है जैसे आप alphabet तब बोल सकते हैं जब आप A से Z तक भी लिखा है आपने और फिर A से G तक भी लिखा है तो दो भाषाओं हो गई नहीं दोनों के alphabet हो गया ठीक है इसी तरह से अगर आप किसी के बारे में कहते है He knows many alphabets वो कई alphabets जानता है तो इसका मतलब यह होता है कि वो कई भाषाओं लिखना और परना जानता है ठीक है तो इसका यह sense होता है ठीक तो एक भाषा के अंदर केवल एक ही alphabet हो सकता है English के अंदर केवल एक ही alphabet हो सकता है A से Z तक पूरा लिखा गया एक alphabet और उस alphabet के parts है letters तो letters हमारी English में एक alphabet के अंदर 26 letters है तो इसमें से कोई भी एक ले लिजए आपने B ले लिया आपने N ले लिया आपने O ले लिया आपने G ले लिया ये सारे क्या है ये letters है ठीक है एक example से भी मैं समझाता हूँ कि अगर मान लिजे आपके पास कोई एक sentence इस तरह का आजाता है कि There are five there are five alphabets in India ठीक है इंडिया वर्ड लिखा गया और कहा गया इसमें पांच alphabets है आपने देखा one, two, three, four, five five तो हैं लेकिन ये alphabets थोड़ी ना है ये तो letters है alphabet तो तब होता है जब A से Z तक पूरा लिखते हैं तो five alphabets नहीं होंगे five letters होंगे तो there are five letters in India ये sense आएगा ठीक तो I hope ये बात समझ में आ गई सबको there are five letters in India अब जब हमने इस चीज को जानी लिया समझ ही लिया तो देखते हैं मैंने क्या बताया मैंने बताया कि एक alphabet है एक alphabet English का है तो उसमें 26 letters है है ना तो ये जो एक alphabet है ये जो 26 letters है इनको दो parts में बाता गया है ठीक है एक part कहलाता है vowel क्या कहलाता है vowel और दूसरा पार्ट कहलाता है consonant vowel and consonant vowel को हिंदी में आप कहते है स्वर ठीक है और consonant को हिंदी में कहते है व्यंजन ठीक हमारे पास 26 letters में से 5 letters A E I O U ये होते हैं vowel ठीक है जो कि sounds को जोडने का काम करते हैं तो A, E, I, O, U वावल हो गया है 5 और जितने बाकी के बचे हैं वो सारे के सारे यानि आप कह सकते हैं 3, B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N पी, क्यू, आर, एस, टी, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेट, ये सारे क्या हैं? कॉंसोनेंट्स हैं, तो 21 कॉंसोनेंट्स हैं और 5 वाविल हैं, ठीक है? लेकिन आपको information सिर्फ यहीं तक नहीं रखनी हैं, आपको एक जानकारी और होनी चाहिए, वो यह है कि इन 26 letters से, in 26 letters से 44 sounds produce होते हैं, इस से related question एक बार स्टेट में पूछा भी जा चुका है, तो 44 sounds जो produce होते हैं, उसमें 20 sounds वाविल होते हैं, स्वर सांट्स, and 24 sounds consonant होते हैं, चीक है? तो यह आपको पता होना चाहिए, कि 5 vowels हैं, 21 consonant हैं, लेकिन total 44 sounds हैं, जिसमें 20 sounds वाविल हैं, and 24 sounds consonant हैं, ठीक? तो I hope इतनी बात clear हो गई होगी, समझ में आगया होगा, अचा, इन sounds को बहुत detail में आपको नहीं पढ़ना होता है, इसको detail में पढ़ने की जरुरत नहीं होती हैं, उनसे questions नहीं बनते हैं, ठीक है? तो इसलिए आपको time को देखते वे, इनको detail में नहीं पढ़ाया जाएगा, पर किसी का अगर mood करेंगी वो देखना चाहता है, तो हमारे channel पर एक video मेरा है, target with dialogue channel पर आप search करेंगे, तो sounds का एक video मिल जाएगा, exam के बाद अगर मन हो जानने का की sounds जाने, तो आप उस video को देख स कुछ नहीं है, हाँ, लेकिन जब हम words की बात करते हैं, तो words के बारे में हमें जानना चाहिए, देखें, अभी मैं सिर्फ introduction दूंगा words का भी, और depth में नहीं पढ़ाऊंगा, ठीक है, depth में बाद में पढ़ाऊंगा, अभी सिर्फ जान पहचान करा दू, words की अगर आप बात क करें, तो words हमारे क्या होते हैं, words हमारे वाक्यों के हिस्से होते हैं, parts होते है, words की जब हम study करते हैं, तो जो हमारा topic बनता है, वो बनता है, parts of speech, देखें, वैसे तो आपको बता दूं, लगबख 30 लाक common use के words है, उन सारे words को हम नहीं सीखना, लेकिन उनकी category तो सीखना पढ़ abouts of speech, speech को English में sentence भी कहते हैं, तो जैसा कि हमें पता है, कि जो words है, वो sentence के parts होते हैं, क्योंके words हितो sentence बनता है, तो words क्या हो, sentence के parts होते हैं, तो sentence के parts होते हैं, words और इसी लिए इस topic का नामरा रखा गया parts of speech, क्योंकि इसके अंदर हम words की study करते हैं, तो words को 9 categories में बाटा किया है, कितनी categories में? 9, तो हमारे 9 parts तो speech होते हैं, तो 9 categories हमारी जो है, उनको हम देखते हैं, जिनमें पहली category हमारी जो आती है, वो है noun, noun की बहुत सारी definitions आपको मिलेंगी, मैं एक simple सी definition देता हूँ, noun is name, noun नाम है, आप आगे लिख सकते हैं, noun is the name of a person, place, thing, animal, feelings, emotions, जितना भी जोड़ते जाईए, तो in short जब हर चीज का नाम noun है, तो सीधा सीधा कह दीजे, noun is name, noun नाम है, चाहे वो किसी भी चीज का नाम है, व्यक्ति का हो, वस्तु का हो, animal का हो, feelings का हो, emotions का हो, किसी भी चीज का नाम noun है, ठीक है, तो in short कह सकते है, noun is name, for example, आपने कहा, book, किसी object का नाम है, आपने कह दिया, राहुल, किसी भी अक्ति का नाम है, आपने कह दिया, milk, किसी material, किसी चीज का नाम है, आपने कह दिया, gold, किसी material का नाम है, आपने कह दिया, air, यह भी तो किसी चीज का नाम है, आपने कह दिया, वस्तु किसी चीज का ना तो happiness यानि प्रसन्नता, खुशी, तो किसी emotion का नाम है, ठीक है, बहुत से लोग confused हो सकते हैं कि happiness तो adjective है, लेकिन बता दू happiness noun है, happy adjective होता है, ठीक है, तो किसी भी चीज का नाम noun है, ठीक, और अगर मान दिजे आपको कभी confusion है किसी word को लेकर कि कि वो noun है या नहीं है, आपको उसे चेक करना है, तो आप simple formula ले लिजे, to check a noun, use it with, use it with, my, your, his, her, its, etc, ठीक है, मेरा, उसका, तुम्हारा, ऐसे किसी word के साथ लगा कर कर देख लिजे, अगर वो set हो रहा है, तो वो noun है, set नहीं हो रहा है, तो noun नहीं है, for example, अगर मैंने कहा happiness, तो happiness मतलब क्या होता है, obviously आपको meaning पता होना चाहिए, अगर meaning ही नहीं पता है, तब तो फिर वो word आपके लिए कुछ नहीं है, वो काला अक्छर भैस बराबर हो जाएगा, तो जैसे म आपको पता है happiness की हिंदी मीनिंग है प्रसन्नता, लेकिन फिर भी आप confused जाएं कि यह noun है या adjective है, तो आप उसको my के साथ लिख कर देख लिए, my, your, his, her के साथ, set हो रहा है, मेरी प्रसन्नता, तुम्हारी प्रसन्नता, ऐसे हम बोलते हैं, मेरी प्रसन्नता, ठीक है, भाई म मेरा मन मेरी प्रसन्नता, मेरी खुशी, तुमसे क्या मतलब है, ऐसे बोलते हैं, तो set हो रहा है, लेकिन अगर आपने word लिखा happy, happy word जैसे ही आपने लिखा, आपको इसकी हिंदी मीनिंग पता है, प्रसन्न, तब आप इसके साथ कुछ लगा कर देखे, my happy, ऐसा होता है, क्या मेरा प्रसन्न, तुमारा प्रसन्न, नहीं, आप फिर इसके आगे noun जोड सकते हैं, मेरा प्रसन्न मन, मेरा प्रसन्न भाई, मेरी प्रसन्न बहन, ठीक है, लेकिन केवल मेरा प्रसन्न है, कोई sense नहीं दे रहा है, तो जिनके भी साथ आप my, his, her वगेरा जोड सकते हैं, वो noun ह हो सकता ऐसे भी आप noun को पहचान सकते हैं ठीक आगे बढ़ते हैं noun की बात कर लिया तो पार्ट से स्पीच में दूसरा हमारा पार्ट स्पीच आता है प्रनाउन सिंपल शब्दों में आप समझ सकते हैं प्रो एक prefix है prefix बोलते हैं ऐसे शब्दों को जो किसी के पहले जोड़ते हैं और जोड़कर complete word का sense change कर देते हैं ठीक है हिंदी में इसे उपसर कहा जाता है प्रो की यह प्रो की मीनिंग होती है और नाउन अभी हम पढ़ी चुके है नेम तो प्रो नाउन का मतलब क्या हो गया सब्स्टिट्यूट फो नेम यानि नाम ना ले करके नाम के जगा पर कोई दूसरा शब्द बोल दिया जाए जिससे आप किसी के बारें बात कर सकें तो ऐसा शब असान शब्दों में आप ऐसे भी कह सकते हैं a word in place of a noun यानि किसी noun की जगा पर दूसरा शब्द फोर एक्सामपल आप किसी के बारें बात कर रहे हैं आपने का राहुल मुझे जानता है वहा मुझसे मिलता है तब वहा तो उसका नाम नहीं है लेकिन आपने उसके नाम की समझ में आ गया आगे बलते हैं noun pronoun जब समझ में आ जाता है तो तीसरी चीज़ आपको जो समझना चाहिए वो क्या है एडजिक्टिव एडजिक्टिव ऐसा वर्ड होता है जो हमें कुछ बताता है विश्टेलस हमें बताता है क्या बताता है कुछ भी बता सकता है विश्टेलस समझना बाउट किसके बारे में आ नाउन और अ प्रनाउन या किसी नाउन या प्रनाउन के बारे में कुछ बताने वाला शब्द एडजिक्टिव होता है ठीक है, किसके बारे में, नाउन या प्रनाउन के बारे में, कुछ बताने वाला शब्द होता है, क्या, adjective, जैसे मैंने लिखा, he is fast, वह तेज है, तो यहाँ पर fast word किसके बारे में बता रहा है, he के बारे में, तो fast word क्या हो गया, adjective हो गया, मैंने गा, you are beautiful, तो you के बारे में बता रहा है, you क्या है, beautiful है, तो beautiful क्या हो गया, adjective हो गया, ठीक है, मैंने नाउन के बारे में, जैसे मैंने कहा, कि I have a white horse, मेरे पास एक सफेद घोड़ा है, तो घोड़ा, घोड़े के बारे में कौन सा word बता रहा है, white, white क्या हो गया, adjective, तो नाउन के बारे में जो बता रहा है वो भी adjective है ठीक है? अच्छा noun के ठीक पहले adjective जुड़ सकता है लेकिन pronoun के ठीक पहले कभी भी adjective नहीं आता है pronoun के बारे में वो being के case में ही बताता है being का case मतलब जिसमें main verb is, am, are, was, were ऐसा कुछ होती है है वाले में noun के साथ पहले जुड़ सकता है, pronoun के साथ पहले नहीं जुड़ सकता है, pronoun के साथ इसी तरह के sentence में आता है, he is, you are, I am, she is, ठीक है noun के साथ इस case में भी आ सकता है, दूसरे case में भी आ सकता है, जैसे मैंने कहा राहुल is good राहुल अच्छा है ठीक है, तो good राहुल के लिए आ रहा है तो noun के लिए ये ऐसे भी बताता है और उसके पहले जुड़ कर भी बताता है लेकिन pronoun के लिए ये सिर्फ ऐसे ही बताता है, pronoun से पहले कभी भी adjective नहीं जो होता, इसको हमेशा याद रखिएगा, ठीक है करें आगे बड़ते हैं next part of speech की बात करते है adjective के बाद बात करते हैं हम adverb की, ठीक है हमने noun pronoun adjective पड़ा adverb की बात करते है तो adjective और adverb में बस इतना सा अंतर है कि वो भी एक ऐसा शब्द होता है, ये भी एक ऐसा शब्द जो हमें बताता है लेकिन अंतर क्या है सम्थिंग अबाउट एनी पार्ट अव स्पीच एक्सेप्ट अनाउं अप्रनाउं अब समझे क्या कह रहे हैं कह रहे हैं कि ये एक ऐसा शब्द होता है जो हमें किसी भी पार्ट अव स्पीच के बारे में बता सकता है सिवाए नाउं प्रनाउं और इंटर्जेक्शन के Interjection ऐसे शब्द होते हैं जिनके बारे में कुछ बताया नहीं जा सकता वो emotion को express करने वाले शब्द होते हैं तो इनके साथ कोई quality नहीं जोती और noun pronoun adjective का department है तो आप simple words में अगर इन दोनों के difference को याद रखना है तो ऐसे याद रख सकते हैं कि भाईया जो noun pronoun के बारे में बताएगा वो adjective होगा बाकी किसी के भी बारे में बताएगा तो वो adverb हो जाएगा ऐसे आप याद रख सकते हैं जैसे मैंने एक sentence लिखा था adjective में he is fast तो मैंने आपको बताया था था ना कि fast he के बारे में बता रहा था तो क्या हुआ एडजेक्टिव हुआ यह बताया था मानने जैगर मैं लिखता हूँ he he runs fast sentence की मीनिंग क्या हो गई वह तेज दोडता है यहां कहरे हैं वह तेज है उसी को तेज कहा जा रहा है यानि हर काम में तेज है वह ही तेज है ठीक है लेकिन यहां कहरे हैं वह तेज दोडता है केवल उसके दोडने को तेज कहा जा रहा है वह सकता है बाकी तांदीमे करता है ठीक है तो अब fast किस के लिए आ रहा है runs के लिए आ रहा है और आपको पता है noun pronoun के लावा किसी के भी बारे में बताए तो वो शब्द क्या होगा एडवर्ब हो जाएगा तो यही fast उपर वाले sentence में adjective है लेकिन नीचे वाले में एडवर्ब है क्यूं? क्योंकि उपर ये pronoun के बारे में बता रहा है नीचे ये verb के बारे में तो non pronoun के बारे में बता है तो adjective और शिकटे लिकिरी carrying बारे तो इंड़ोब ऐसे याद रखना है मुव अहेड बात करते हम वब की वब की बात किया जाए तो तीन चीजों को बताने वाले शब्ध वर्ब होते हूं ये तीन हो चीजों आप आपको माइंड में रखनी है वैसे तो वर्ब को हिंदी में क्रिया कहते हैं लेकिन आप केवल क्रिया से नहीं समझ पाएंगे इसलिए अच्छे समझ यह कि एक्षन बींग और पॉसेशन इन तीन चीजों को बताने वाले शब्द कहलाते हैं क्या वर्ब ठीक एक्षन मतलब कोई भी कार है कार की बात किया जाए तो बहुत सारे कार है खाना पीना सोना जागना उठना बैठना पढ़ना लिखना रोना इस सारे क्या है एक्षन ठीक है तो एक्षन में बहुत धेर सारे एक्जामपल होते हैं माने जे मैंने कहा दिया टीच पढ़ाना मैंने कहा दिया गो जाना मैंने कहा दिया इट खाना वगरा वगरा ठीक है लेकिन बींग में आपके पास बींग क्या है? बींग किसी का होना बताने वाले शब्द. तो एक तो मैंने कह दिया मैं पढ़ाता हूँ, तो मैं कहूंगा I teach. तो teach मैंने आपर अपना कारे बताया, अपना action बताया. लेकिन अगर मैंने कह दिया मैं एक अध्यापक हूँ, तब मैं एक अध्यापक हूँ, में अपना कारे तो नहीं बता रहा हूँ, जो मैं हूँ वो बता रहा हूँ. तो हो ना बताने वाले शब्द को being का केस कहते हैं और इसके लिए आपके पास केवल एक वब है be जिसकी अलग-अलग forms होती है वो forms क्या होती है आपके अलग-अलग forms में is, am, are, was, were ठीक है, being, being ये सारी इसकी forms होती है राइट फिर बात करते हैं possession की possession का मतलब होता है किसी चीज़ पर अधिकार रखना ठीक है, अधिकार होना या रखना तो अगर किसी ने कहा कि मेरे पास कुछ है, मेरे पास एक कलम है, मेरे पास पैसा है तो किसी के पास होना, इस sense को हम possession कहते हैं और इसके लिए भी आपके पास केवल एक वब है, वो है have जिसके अलग-अलग forms होती है, has या have, had और having ये forms होती है, ठीक है अब जैसे कि मैं तीन तरह से अपने बारे में बता सकता हूँ, एक तो मैं अपना काम बता सकता हूँ, जो मैं action करता हूँ, मैं पढ़ाता हूँ, I teach, कारे बता दिया दूसरा, मैं क्या हूँ, वो बता सकता हूँ, I am a teacher, मैं कध्यापक हूँ, ठीक है तीसरा, मैं क्या रखता हूँ, ये बता सकता हूँ, मेरे पास अंग्रेजी भाषा का ग्यान है, ठीक है तो किसी के पास कुछ है तो वो possession का case है कोई कुछ है तो वो being का case है कोई कुछ करता है उसका कार बता रहे है तो action का case है ठीक तो verb तीन चीज़ों को denote करते है यह आपके mind में save होना चाहिए ठीक है verb बता दिया है मैंने noun pronoun adjective adverb verb अब बात करते हैं conjunction की किसकी बात करते हैं conjunction conjunction बहुत आसान है आप समझ सकते हैं कि यह joiner का काम करता है junction क्या होता है junction वो station होता है जहाँ पर कई रास्ते जोड़ते हैं जहाँ से कई रास्ते निकलते हैं का मतलब जहाँ पर कई रास्ते जोड़ते हैं एक ही बात हो गई तो जो जोड़ता है कई रास्तों को वो junction है उसी से आप याद रख सकते हैं conjunction a word which joins ऐसा शब्द जो जोड़ता है ठीक है which joins किसे जोड़ता है two different दो अलग-अलग words को phrases को या clauses को ठीक है तो दो अलग-अलग शब्दों को वाक्यांशों को phrase को हिंदी में वाक्यांश कहते हैं या उप वाक्यों को जोड़ने का काम करे वो कहलाता है क्या conjunction और इससे हमारे पास धेरो एक्जाम्पल से हैं जैसे and है आपने and से आप जोड़ते हैं I bought a pen and a pencil तो a pen and a pencil तो and ने जोड़ा ना pen or pencil को इसी तरह से because है I went there because I want to see him मैंने इस तरह का लिखा है ना sentence फिर yet है but है etc और जो एक से जादा words के होते हैं उन्हें हम conjunctional phrase कहते हैं ठीक है तो कुछ conjunctional phrases ही बहुत common है conjunction phrase चाहे कह लिजे चाहे conjunctional phrase कह लिजे both the words are correct तो उसमें जैसे एक से जादा word का है as well as है ना या together with along with या not only but also है ना तो यह सब conjunctional phrase में आ जाते हैं या आप कह सकते हैं either or neither nor etc either के साथ nor मैंने लिखती है जबकि ऐसा कभी नहीं हो सकता कि either के साथ nor है either के साथ और ही आएगा ठीक तो यह I hope conjunction भी आपको समझ में आ गया फिर बात करते हैं हम next देखे मैंने क्या पढ़ाया noun पढ़ाया pronoun पढ़ाया adjective पढ़ाया adverb पढ़ाया verb पढ़ाया conjunction पढ़ाया ठीक है अब मैं आगे बढ़ा रहा हूँ seventh part of speech बता रहा हूँ जिससे हम कहते हैं interjection और interjection मैं पहले भी बता चुका हूँ जब मैं adverb बता रहता हूँ फिर से बता दिता हूँ आप simple word में समझ जाएए कि एक ऐसा शब्द है a word which expresses जो व्यक्त करता है express करता है यानि कि व्यक्त करता है क्या an emotion किसी भाव को वैसे तो आप किसी के अंदर के भाव को समझ नहीं सकते हैं लेगिन अगर उसने किसी interjection को बोला तो आप उसके भाव का idea जरूर लगा सकते हैं ठीक है? कि वो खुश है, दुखी है, क्या है ठीक है? जैसे अगर कोई खुश होता है तो वो कह देता है हराह हराह, I win ठीक है? वो असे लोग इसे हुर्रे हुर्रे भी एक word है आपको बता दूँ ऐसे भी लिखा जाता है ठीक? हुर्रे पढ़ते हैं उसे तो हराह, हुर्रे ऐसे करके या कोई दुखी है तो वो कह देता है अलास या दुख में है, पीडा में आह या मान दीजे कोई गुस्से में है तो उसने कह दिया शुगर या शुगर वर्ट आपके लिए हो सकता है नया हो, इंटरजेक्शन में एक तो शुगर चीनी होती है वो तो जानते हैं आप लेकिन एक शुगर इंटरजेक्शन होता है तो बहुत से लोग ऐसे बोलते हैं गुस्से में धत English में बहुत से लों कहते हैं Shit जब कि आपको बता दो Shit offensive word है उसे नहीं बोलना चाहिए खराब word है उसे नहीं यूज़ करना चाहिए ठीक है तो आप उसकी जगा sugar यूज़ कर सकते हैं ये offensive नहीं है ठीक है तो किसी बात कर कहना है धत तो आप कह सकते हैं sugar मानले जे मैंने आप से कहा कि ये ये book लेते आना आप भूला है रास्ते में यादा है तो आपने का दद book तो भूला है sugar forgot book याठ हो तो इस तरह से आप बोल सकते हैं ठीक है तो interjection भी I hope clear है फिर आगे बढ़ते हैं बात करते हैं एक पार्ट उस्पीच की जिसे हम कहते हैं preposition क्या कहते हैं भाई preposition prepositions की तमाम definitions मिलती हैं books में जैसे की एक definition मिलती है कि preposition is a word which joins an object to its verb या to the verb of the sentence या to its sentence ऐसे करके यानि आप कह सकते हैं कि बुक में मिलता है कि preposition ऐसा शब्द होता है जो object को verb से या sentence से जोड़ता है ठीक सही है वो भी definition आप वो भी याद रख सकते हैं एक definition मैं और दे रहा हूं आप ऐसे कह सकते हैं कि a word which tells us the exact position of something something का short form या चलिए मैं फुल फॉर्म में लिख रहा हूं मैं कुछ लोग confused हो जाते हैं of something proposition के आप नहीं जानेंगे न उसकी सही स्थिती मैंने का ball मेंज है अब ball मेंज है तो ball मेंज तो नहीं है आपको पता है वाँ proposition होना चाहिए तो ball मेंज पर भी हो सकती है अगर यहां होई तो वो पर हो गई on ठीक है ball मेंज के नीचे भी हो सकती है अगर यहां होई तो under ठीक है ball मेंज के बगल में भी हो सकती है यहां होई तो beside ball मेंज के पीछे भी हो सकती है behind ball मेंज के पास भी हो सकती है near तो ये words ही तो बताएंगे ना exact position ठीक है तो exact position बताने के लिए आपको preposition का use करना पड़ता है तो हर वो शब्द जो किसी व्यक्ति या वस्तो की exact position बताए उससे हम कहते हैं preposition ठीक आगे बताते हैं फिर last हमारा part of speech हम देखते हैं जिसे हम कहते हैं article क्या कहते हैं भाई आर्टिकल वैसे तो article की कोई definition नहीं है आप समझ जाएए यह तीन words हैं आ, एन, दा ये तीन शक्त article कहलाते हैं आ, Va को हम कहते हैं Indefinite Article और दा को कहते हैं Definite Article क्यूं कहते हैं? Definite मतलब होता है निश्चित निश्चित यानि जिसके बारे में पता है कि कौन से वाले की बात हो रही है जिसको लेकर कोई confusion नहीं है तो जैसे अगर मैंने का सूरज पूरब में उपता है तो आप मुझसे पूछेंगे क्या कौन सा सूरज कोई confusion नहीं, निश्चित है कौन सा सूरज यह मने सब को पता है हम सब को 30 Pen đãs right अजा मेंने का ताज महल एक मग्बरा है तो आप मुझसे पूछाँगे क्या कौण साँ एप नहीं पूछेंगे क्योंकि वह निश्चित नहीं उसके बारे में कोई confusion नहीं है या मैंने कहा गंगा एक पवित्र नदी है तो आप मुझसे पूछेंगे क्या कौन सी गंगा क्योंकि हम सबको पता है कौन सी गंगा निश्चित है ठीक है? तो इसलिए जो निश्चित नाउन के साथ जुड़ता है उससे हम निश्चित आर्टिकल यानि definite आर्टिकल कहते है ठीक है? और जो निश्चित हो confusion हो सकती है कौन सा है ना उसके साथ हम आयायन लगाते हैं जैसे मैंने कहा एक pen खरीद लेना तो कौन सा pen? या नहीं पता है कोई भी एक pen ले सकते हो मैंने कहा मैंने एक लड़के को देखा कौन से लड़के को देखा कोई निश्चित नहीं है कोई भी एक लड़का वो हो सकता है ठीक है? अब जैसे मैंने कहा एक सेव रोज खाया करो एन एपल तो कौन सा सेव खाना है? नहीं है वो निश्चित नहीं है और नाइन पार्ट स्पीच आपने देखें और इन नाइन सब्सक्राइब तो यह अब तो यह हमारे नाइन पार्ट करते हैं तो यह को देखें और इन नाइन पर्ट की थरू स्टड़ी अभी आपको करना है ये तो सिर्फ introduction था कि कौन क्या होता है और एक चीज समझ लिजे अगर आपने ये mindset कर रखा है कि आपको exam crack करना है तो ये भी mindset कर लिजे कि जितना कुछ पढ़ाया गया उसे point to point आपको अपने mind में रखना है कुछ भी भूलना नहीं है ठीक है तो आप ये समझ लिए कि सिर्फ उतनी ही चीजे बताई जाएंगी जो exam में पूछी जा सकती है कोई चीज एक्स्ट्रा नहीं है इसलिए हर एक बात को आपको point to point mind में रखना है तो grammar को लेकर I hope ये बात समझ में आ गई एक बार फिर मैं बताता चलूँ कि वीडियो के description में telegram का link दिया हुआ है आप उसको click करेंगे तो आप हमारे telegram पर हमारे channel से telegram पर हमारे channel से जुड़ जाएंगे ठीक है और channel से जुड़ने पर आपको admission से related batch से related सारी information मिल जाएगी channel पर ठीक है और अभी दो दिन हमारे admission open है तो आप admission कराना चाहें तो करा सकते हैं ठीक है तो आज के लिए इतना काफी है चलता हूँ फिर मिलते हैं next lecture में तब तक के लिए बाई जैहिद